इस्रेल पर हमास के हमले ने सौधी अरब और इरान के बीच अव श्वास की नई दीवार खड़ी कर दी सौधी अरब ने इरान से का कि इरान की सेना से सहयोग तो बढ़ाना चाहता है लेकिन इसके लिए बड़ी शर्थ है ये शर्थ ऐसी है जिसे इरान कभी पूरा नहीं कर सकता अब सवाल क्या है? दरसल सवाल ये है कि क्या ये सौधी अरब का डबल गेम है? खाजा में गिरते गोलों के बीच सौधी अरब इरान के बीच डील की बेशकश हो रही है लेकिन सौधी अरब ने इस डील के होने से पहले इरान के सामने रख दी है बड़ी शर्थ शर्थ जो इरान के हथियार जमा करने के इरादे का परदाफाश है शर्थ अपने इरादे को अपने वर्चस सुमें कमी करने को लेकर है सौधी अरब ने इरान के साथ सैनिक सहयोग बढ़ाने के पहले सीधे सीधे और स्पष्ट शब्दों में कहा है कि इरान क्षित्री अताकतों को हथियार सप्लाई करना बंद करे सौधी अरब ने अपनी साथ साल पुराने दुश्पनी को पीछे रखकर इसी साल मार्च में इरान से दोबारा दोस्ती का नया चैप्टर खोला है लेकिन उसके पहले ही पेज़ पर अब सैनिक सहयोग बढ़ाने के लिए शर्ट की दीवार खड़ी हो गई है सौधी अरब ऐसा क्यों कर रहा है? सौधी अरब इरान से आखिर चाहता क्या है? इरान क्यूं मानेगा अपने दोस्तों को हथियार सप्लाई नहीं करने की शर्ट? क्या सौधी अरब खेल रहा है डबल की? सौधी अरब इरान को हथियार सप्लाई करने से क्यूं मना कर रहा है? इसकी डीटेल में जाने से पहले ये जानना बेहत जरूरी है कि इरान किन-किन देशों और संगत्थनों को हथियार सप्लाई करता है और इसके पीछे इरान की मनशाप ऐसा कमाना कम अपने वर्चस्स के स्थापना ज्यादा है शमन के हुथी विद्रोहियों को आता है इरान से हथियार लेबनान के हजबुल्ला भी इरान का हथियार ही चलाते हैं घाज़ा पट्टी के हमास लड़ाकों को इरान से मिलते हैं हथियार, सीरिया को भी इरान भेजता है हथियार, इरान रूस तक को हथियार सप्लाई करता है रूप्स इस वक्त जिन कामिकाजे ड्रोनों का धुआधार इस्तेमाल योक्रेन युद्ध में कर रहा है वो इरान से ही सप्लाई होते हैं ऐसे ड्रोन हमास के पास भी होने के कयास लगाए जाते हैं अब सवाल ये है कि सवादी अरब से सैनिक सायोग पढ़ाने के लिए इरान हथियार के दम पर हासिल अपने आधिपत्य की बली क्यों चड़ाएगा इस सवाल का जवाब डीटेल में दिखाएंगे इस वक्त सवादी अरब के शर्ट के पीछे और पूरे इरान सवादी अरब के बीच रिष्टों की नई और बेहत दिल्चस्प कहानी को समझना बहुत ज़रूरी है सवादी अरब इस समय कूटनीती की पिच पर बढ़िया खेल रहा है हमास के इसरेल पर हमले ने सवादी अरब को इरान पर नैतिक नकेल लगाने का मौका दे दिया है कैसी इसे विस्तार में समझे नी सवादी अरब अमेरिका का खाड़ी में सबसे बड़ा सहयोगी है लेकिन सौधी अरब अब जाता है कि सैनिक सहयोग में अमेरिका पर निर्भरता कम की जाए तो इसके लिए सौधी अब इरान से हाथ मिला रहा है अब देखिए इरान अमेरिका का दुश्पन नमबर एक है इरान से दोस्ती भी सौधी अरब की चीन ने करवाई चीन भी अमेरिका के दुश्पनी वाले लिस्ट में टॉप पर है अभी और देखिए इरान नैटो देशों की चेतावनी के बावजूद रूस को हथियार सप्लाई करता है मतलब ये कि सौधी अरब एक तरफ इरान से दोस्ती काड़ी कर भूस और चीन के करीब देखना चाता है दूसरी ओर इरान को अमेरिका की ओर से ये समझा रहा है कि वो हमास को हथियार सप्लाई करना बंद करे मतलब ये दिखाने की कोशिश हो रही है कि सौधी अरब ने अमेरिका के साथ वही पुराना रिष्टा अब भी कायम रखा है सौधी अरब और इरान के बीच दोस्ती और दोश्मनी एक ही सिक्के के दो पहलो है ये दोनों खाड़ी देश अपना वर्चस्त अस्थापित करने के लिए लड़ते रहे हैं यहां तक की मार्च 2023 में दोनों देशों के बीच जो दोस्ती अस्थापित होई है वो भी सुविधाओं वाली शादी की तरह है आपको आगे दिखाएंगे कि इरान हथियारों की दोड़ में इस सुवक्त कहां से कहां पहुँच गया है और इरान क्यों नहीं छोड़ेगा हथियार सप्लाई करना लेकिन अभी सौधी अरब की इरान से दोस्ती की असली मंच्शा अल अकसा मस्जद में जब इस्रेल की सेना गुसी तो इसका विरोध करने में सौधी अरब आगी रहा लेकिन इस पीच सौधी अरब इस्रेल की दोस्ती का नए मंच्श सजाने की तयारी करता रहा यह डील अमेरिका की मध्यस्ता में होनी थी इरान से दोस्ती के बावजूद सौधी अरब इस्रेल से दोस्ती करने जा रहा था ऐसा इसलिए क्योंकि सौधी अरब को घाजा से ज्यादा चिंता अपनी है इस्रेल उसके लिए फायदे मंद है तो एक तरफ तो सौधी अरब इस्रेल को गले लगा रहा था दूसरी और इरान से गलबहिया कर रहा था हमास के हमले ने सौधी अरब के इस दो दर्फा चरित्र को वेनाखाप कर दिया जिस अल-खसा मस्जिद में इस्रैली सेना के घुसने को हमास ने पूरी दुनिया में इसलाम के खिलाफ हमला बताया बतला लेने के लिए इस्रैली पर हमला कर दिया सौधी अरब ने उसमें हमास का साथ देने से इंकार कर दिया यहां तक कि इरान पर भी हमास को कंट्रोल करने का दबा़ डाल रहा है सौधी अरब अपनी सेटिंग में बिजी है और इरान अपनी कई पश्यमी मीडिया में रिपोर्ट आई कि हमास का हमला इरान के ओर्डर पर हुआ क्योंकि ऐसा नहीं होने पर सौधी अरब इस्रेल के बीच डील हो जाती और ऐसा होता तो इरान की सारी कूटनीती और क्षित्रिय शेहन साही स्थापित करने की ख्वायश मिट्टी में मिल जाती यहां बिल्कुल संक्षेत में समझना जरूरी है कि सौधी अरब इरान के बीच की दोस्ती इरान पर कैसे भारी पड़ती इसरेल सौधी अरब डील होती तो इरान क्यों होता परिशान? पहली वज़े इरान के तीन मुख्य दुश्मनों इसरेल, सौधी अरब और अमेरिका के बीच बड़ी डील होने की संभावना पैदा होती दूसरी वज़र सौधी अरब इस्रेल की डील से खाडी में शक्ती संतुलन सौधी अरब के पक्ष में चुकता क्योंकि डील की मध्यस्ता अमेरिका कर रहा है तीसरी वज़र खाडी में इरान की बर्ती ताकत पर तत्काल लगाम लगाने की संभावना पैदा होती तो इरान ने सौधी अरब और इस्रेयल में डील होने से पहले हमास के हमले वाली चाल चल दी लेकिन सवाल उठता है कि शाम अलग, सुबह अलग राय जाहिर करने वाले सौधी अरब और इरान के बीच की दोस्ती क्या कभी पक्की भी होगी जिसमें भरोसी की इट होगी, ये दिहास इस मिलन के खिलाफ खड़ा है बहुत कम शब्दों में समझे, सौधी अरब इरान की दुश्मनी की साथ साल पुरानी खूनी कहानी कब, कैसे और क्यों लिखी गए सौधी अरब और इरान के बीच पिछले कई दश्कों से चेत्रिय प्रभुत्तों के लिए संघर्ष पिचारी है, जो धार्मिक विभाजन के चलते का भीर हुआ है ये दोनों ही मुल्क इसलाम की अलग-अलग शाखाओं को मानते हैं इरान एक शिया बहुसंख्यक देश है, जबकि सौधी अरब सुन्नी बहुल देश है सुन्नी और शिया, कानून, धर्मशास्त्र और संघठन जैसे मामलों में अपने अलग-अलग नियमों का पालन करते हैं इन दोनों समुदायों के निता प्रभाव के लिए एक दूसरे के साथ संघर्ष रत रहे हैं सीरिया से लेकर लेबनन और इराक से लेकर पाकिस्तान तक कई क्षेत्रिय संघर्षों ने इस विभाजन को बढ़ाने में अपनी भूमी का निभाई है कहीं कहीं इन संघर्षों ने पूरे पूरे समुदाय को ही थोड़ दिया इरान यमन के हूथी को इसलिए सपोर्ट करता है क्योंकि वो शिया है लेबनन के हेजबुला को भी इसलिए सपोर्ट करता है क्योंकि वो शिया है इराक में भी सपोर्ट पहुचाता है क्योंकि वहां भी शिया मुसल्मानों की अच्छी तादाद है लेकिन ये ध्यान रखने वाली बात है कि इरान हमास को भी सपोर्ट करता है जो सुन्नी है लेकिन यहां मामला इस्रेल के खिलाफ है तो इरान तो हर उसके साथ है जो इस्रेल को अपना दुश्मन बनाते हैं लेकिन दिक्कत तब हो जाती है जब इरान के हथियार संपन्न देश या संगठन सुन्नी बहुल सौधी अरब के दुश्मन हो जाते हैं इसी लिए तो सौधी अरब नया समीकरण बनाने की कोशिश में है लेकिन यहां दिक्कत यह है कि यहां भी इरान सबसे बड़ा रोड़ा है चीन और रूस से सौधी अरब का डिरेक्ट मिलन हो ही नहीं सकता बीच में इरान आएगा ही और फिलहाल सौधी अरब के पास इसका कोई हल नहीं है लिहांसा सौधी अरब का डबल गे जारी है